दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ये समझाने वाला हूँ कि इस फोटो के अंदर ये वाला Window Effect हमने कैसे क्रिएट किया। पूरी वीडियो में आपको यही समझ में आएगा कि हमने ये वाला इफेक्ट कैसे क्रिएट किया। ये जस्ट इजी सिंपल स्टेप्स होने वाले हैं, बहुत इजी वे में मैं आपको समझाने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
तो hello guys, my name is Benny and welcome back to this channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, जैसे आप लोगों ने स्टार्टिंग में देखा कैसे हमने आज ये Window Effect बनाया है। Window Effect हम किससे बनाएंगे, फोटोशॉप की मदद से। आपको स्क्रीन पे मैंने वैसे तो दिखाई दिया है, आपको स्क्रीन पे मैंने तो वैसे दिखा दिया है। आगे बा-, बाकी आपको आगे पूरी वीडियो में मैं आपको यही चीज़ समझाने वाला हूँ, कैसे हम Window Effect बनाएंगे, कैसे हम उस पूरी एडिटिंग वगैरह करेंगे, जो सिंपल वे में सिंपल तरीके से होने वाली है। तो जो आपको काफ़ी इजीली समझ में आएगी, काफ़ी जल्दी समझ में आएगी। आपको बड़ी बड़ी वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन दबाओ, आपके पास नोटिफिकेशन वीडियो तक की आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। जो शॉर्ट वीडियो होगी, फुल वे में पूरी वीडियो होगी, लेकिन शॉर्ट तरीके से होगी, जो आपको पूरी इजीली मैं आपको समझाऊंगा, समझाने की और कोशिश करूंगा। जैसे मुझे नॉलेज होती है मैं आपको आपके साथ नॉलेज शेयर करूंगा। मैं कुछ टॉपिक्स के ऊपर सर्च कर रहा हूँ, डेली वीडियोस डाल रहा हूँ आजकल, और हो सकता है अगले कुछ दिनों बाद डेली वीडियो में डालना बंद कर दूंगा। फिर बाद में आपके पास वीडियो आएगी दो तीन दिन, दो तीन दिन में से एक दिन वीडियो। क्यों ऐसी आएगी? क्योंकि मैं एडिटिंग को और इनहेंस कर रहा हूँ। जैसे जैसे मेरे पास अपग्रेड हो रहा है लैपटॉप के अंदर, वैसे वैसे मैं एडिटिंग को और इंक्रीज कर रहा हूँ। क्योंकि मेरे पास अभी लैपटॉप नहीं है, इसलिए मैं अच्छी सी एडिटिंग नहीं कर पाता, इसलिए सिंक-, सिंपल सी वीडियो एडिटिंग डाल रहा हूँ आप लोगों तक। तो गाइज मैं आपको ये वीडियो बताता हूँ, अब बाकी फालतू का ज्ञान बहुत हो चुका है। इस वीडियो के टॉपिक पे हम चलते हैं एंड मैं आपको बताता हूँ कैसे आप करेंगे ये वाला इफेक्ट।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं लैपटॉप की स्क्रीन पे। मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। सबसे पहले आपको फोटोशॉप ओपन करना है। मैंने ऑलरेडी फोटोशॉप ओपन कर रखा है, तो मैं इसके अंदर कोई भी एक फ़ोटो ले लेता हूँ जो मैंने सेलेक्ट कर रखी है। एक फ़ोटो जिसमें विंडो है, जिसमें मतलब विंडो तो है लेकिन विंडो की साइन नहीं आ रही। तो इस फोटो को मैं कॉपी करता हूँ एंड फोटोशॉप ओपन करके न्यू फाइल करता हूँ। न्यू फाइल के बाद मैं क्लिपबोर्ड वाली साइज़ ले लेता हूँ। मान लो आपकी खुद की फ़ोटो तो आप वो फ़ोटो डाल सकते हो इसमें। तो मैंने ये वाली फ़ोटो पेस्ट करी, फिर मैं इसको कर देता हूँ कंट्रोल शिफ्ट ई से मर्ज कर देता हूँ। अब आपको क्या करना है, इसमें देखो आप ऐसे तो बना नहीं सकते, ऐसे करके ऐसे करके बना नहीं सकते क्योंकि ऐसे अच्छे से नहीं बनेगा। तो आपको क्या करना है, एक न्यू फाइल न्यू क्रिएट करना प्रोजेक्ट, कोई भी साइज़ लेनी है। फिर बाद में आपको जाना है इधर, ये जो ऑप्शन आ रहा है रेक्टेंगल टूल, इस पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पे कलर सेलेक्ट करना ब्लैक, के ब्लैक सेलेक्ट हो गया। इसका ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड हटा देता हूँ मैं एंड न्यू लेयर ले लेता हूँ मैं। फिर आपको ऐसे ड्रॉ करना है। ये मेरा एक ड्रॉ हो गया। अब मैं रेक्टेंगल, ये रेक्टेंगल मार्की टूल ले लेता हूँ। फिर इसको करता हूँ मैं कंट्रोल जे, इसको ऊपर कर देते हैं, कंट्रोल जे हो गया। फिर कंट्रोल जे, फिर कंट्रोल जे।
ये सॉरी बरोबर नहीं हुआ, हाँ एक और, फिर ये चार तीन छः विंडो हो गई हमारी। फिर करता हूँ मैं कंट्रोल, इसको हटा देता हूँ मैं, कंट्रोल शिफ्ट ई से सबको मर्ज कर देता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट ई। नहीं तो आप यहाँ पे किसी भी लेयर पे राइट क्लिक करके आप यहाँ पे कर सकते हो मर्ज, मर्ज विजिबल। जो विजिबल लेयर थी वो सारी मर्ज हो चुकी है। अब आपको क्या करना है, कंट्रोल टी दबाना है। कंट्रोल टी दबाने के बाद आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद आपको पर्सपेक्टिव पे क्लिक करना है। जस्ट ऑप्शन आएगा आपके पास ये, पहले आपको दबाना कंट्रोल टी, फिर आपको दबाना राइट क्लिक, फिर आपके पास आएगा पर्सपेक्टिव, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ से नीचे से ड्रैग करना है खिड़की की तरह, तो ये हमारा हो चुका है। फिर आपको जस्ट डन कर देना है। फिर आपके पास क्या ऑप्शन बचेगा, अब इसको आपको लेना ब्रश के अंदर। तो ब्रश के अंदर कैसे लेंगे हम, जाएंगे हम एडिट टैब के अंदर, फिर जाएंगे हम नीचे डिफाइन ब्रश प्रीसेट, इस पर हम क्लिक करेंगे तब हम ये हमारा प्रीसेट, ये प्रीसेट ब्रश के अंदर आ जाएगा। तो जस्ट ओके करते हैं एंड ये ब्रश ऐसा हो गया हमारा। फिर चलते हैं हम पिछली बार पिछली वाली फ़ोटो पे। अब देखो ये उल्टा बना दिया मैंने, तो मैं सीधा करने के लिए क्या करूँगा, इसको राइट क्लिक करूँगा, जो इधर एरो जा रही है, ये एरो देखो ये इधर है, तो इसको मैं इधर घुमा देता हूँ। ये थोड़ा ऊपर नीचे हो गया तो अभी अच्छा नहीं लग रहा, तो अभी परफेक्ट लग रहा है। अब साइड में क्लिक करता हूँ। अब विंडो ज़्यादा बड़ी लग रही है तो आपको अल्ट दबा के रखना है, फिर राइट क्लिक छोटा करना है आपको। ब्रश को छोटा करने के लिए ऐसा होता है, अल्ट दबा के रखो, फिर राइट क्लिक को इधर या उधर ड्रैग करो तो आपका ब्रश छोटा होता जाएगा। तो मैं कर देता हूँ इसके अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पे करे, फिर यहाँ पे मैं पहले नहीं करूँगा, पहले एक नई लेयर बनाऊँगा, न्यू लेयर आ गई हमारी, उसको क्या करूँगा मैं ओवरलैप में सेट, सेट करूँगा। ओवरलैप में सेट हो गया हमारी लेयर। तो यहाँ पे कलर भी मैं वाइट सेलेक्ट कर देता हूँ, वाइट कलर सेलेक्ट कर दिया। अब इस विंडो के सीध में भी बना देता हूँ एक फ़ोटो, विंडो बना देता हूँ। अभी देखो कितना रियलिस्टिक लग रहा है, ऐसा लग रहा है कि इसी से आ रखी है। लेकिन इसमें प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे ऐसी विंडो नहीं है। मैं इस माउस को कर्सर को चेंज करता हूँ, छोटा कर देता हूँ, हाँ रेक्टेंगल मार्केट टूल ले लेते हैं। अब इसमें एक ही प्रॉब्लम है कि ये ऐसी विंडो है, ये ऐसी है, हमें ऐसी बनानी है तो हम ऐसी भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने आपको जस्ट एग्जांपल दिया है कि कैसे हम बना सकते हैं Window Effect, ये एग्जांपल दिया। बाकी आप जानो कैसे आपको अट्रैक्टिव विंडो टूल, आपको कैसे अट्रैक्टिव बनाना है Window Effect, जो अपनी फ़ोटो के अंदर एक अमेजिंग लुक देख सकते हो आप। मान लो आपके पास विंडो ऐसी नहीं है तो आप किसी बैकग्राउंड पे फ़ोटो एडिट करने के बाद ऐसा इफेक्ट डाल सकते हो। जैसे मैं भी इस पर एक इफेक्ट डालूंगा, मस्त सा एक मस्त फ़ोटो अपने अपलोड करूँ, एडिट करूँगा, फिर अपलोड करूँगा। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो गाइज आपको ये वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आप मेरी वीडियो से कुछ सीखते हो तो मुझे कमेंट करके मोटिवेट जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी जरूर दबाना। एंड मैं हर वीडियो पे डाल, हर वीडियो में बोलता हूँ ये सब, तो मुझे पता आप लोग करोगे या नहीं करोगे वो मैं नहीं जानता। बाकी मेरे मेरी उम्मीद यही है कि आप लोग सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन भी दबाओगे। जिस जिन लोगों तक ये वीडियो पहुंची है वो सारे बेल आइकन भी जरूर दबाएंगे। बेल आइकन नहीं तो सब्सक्राइब तो जरूर करेंगे। अगर सब्सक्राइब ही नहीं किया तो मेरी वीडियो अगर पूरी देखी है तो आप तक जरूर पहुंचेगी किसी भी हालत में। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद एंड वंदे मातरम।